हेलो एबरीबन स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल मैथ मैंटर्स पर तो चलिए जो मिनिट 26 मार्च को आपको डिफ्रेंशिल एक्वेशन के दो कोश्चन्स दिये थे उनका स्लूशन देख लेती है कि क्या आएगा उनका स्लूशन आपने अगर कोश्चन्स किये हैं तो अधर अपने मैच कर लेना ठीक है जी तो फर्स्ट और सेकिंड कोश्चन हमने चैनल पे भी इसका फुल डिफ्रेंशिल केशन के फुल डिटेल में पढ़ना स्टार्ट कर रखा है उसी को चलते हुए हना रात को साढ़े नोवजे की लाइफ क्लास में उसी से बेस्ट ये को ना तो देखिए यहां पर देखिए x square common आ रही है यहां पर देखे y square common आ रही है daha काल लिया उसके बाद resolve separation कर लेंगे x square 1 minus y dy minus y square 1 plus x dx तो यहाँ पर dx है तो x इदर आएगी 1 minus y upon y square integration भी लगा देते हूं साथ में यह हो गई variation separation complete x और dx एक जगह पर आगए y और dy left hand side आगए और वो right hand side अब इनको separate कर लीजिए 1 by y square minus 1 by y dy is equal to 1 by x square plus 1 by x dx इसके आगे minus खाएंग भी था अब इसकी करेंगे तो अब इसकी integration करेंगे y raised per minus 2 हो गया ना यहाँ पर minus 1 upon y आएगा minus log y is equal to minus यहाँ पर भी 1 upon minus 1 plus 1 मन जाएगा मैंने नीचे लिख दिया है ठीक है जी minus में plus log x plus c constant तो यह आगया आपका answer minus minus multiply कर देंगे plus कर देंगे मैं इसकी options लिखनू थोड़ा सा अब थोड़ी सी calculation और करेंगे क्योंकि यहाँ पर मेरे पास space नहीं है तो मैं इधर कर लेती हूँ बाद मेरे इसकर के questions पर देखो 1 by y 1 by x minus और minus इस minus से कर देते हैं पहले minus 1 upon y minus log y is equal to 1 upon x minus log x plus c अब कैसे करेंगे इसको यहाँ पर इसको उस्तरफ ले जाएंगे इधर हाँ ठीक है भी minus log y plus log x is equal to 1 by x plus 1 by y plus c यह लिखा जाएगा log x upon y क्योंकि y के आगे negative था तो वो divide में जाएगा 1 upon x plus 1 y by plus c तो यह आजाएगा आपका answer I think that is option number b question आपके पास है तो देख सकते हो यह हो गया variable separation method variable separate किये integrate किया integration होने के बाद उसको calculate करके एक proper option तक हम ले आए ठीक है जी अब next question पर move करेंगे question number 2 पर question number 2 देखती है कैसे चलेगा question number 2 ठीक है जी यह question number first हो गया चलिए solution of question number 2 general solution of the differential equation यही से आपको पता चल जाएगा भई general solution of differential equation यहाँ से अगर मैं x को मा निकाल लू y plus 1 हो गया plus 1 y plus 1 factor इस कर लिया x plus 1 और y plus 1 दो factor होगे इसके ठीक है यहाँ पर d y upon dx था इसको उस तरफ ले जाओ इसको इस तरफ 1 upon 1 plus y d y variable separation perform करेंगे आपका answer आ जाएगा इसका क्या बन जाएगा log 1 plus y इसका x square by 2 plus x plus c बहुत easy question था mint में हो गया यह question और important question था आपका I hope आपको समझ में आया होगा common निकाला factorize किये variable separation किये integration perform की और answer आ किया if you like the video like and share with your friends thank you bye bye all of you